अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक अपडेट है उन चात्रों के लिए जो काफी दिन से परेशान थे मुझे आप लोग कोल भी करते सार आइटे के एडमिशन कब से स्टार्ट होंगे ठीक है तो फाइनली फिलाल एक राच्छे के जो है बिहार ठीक है मैं बात करना हूं इसके जो आई टी आई के जो फॉम है इसके आई टी एडमिशन के फॉम हो चुके है फंदरा तरिक से चैनलीके पंदरा अपरेल से फॉम में स्टार्ट हो चुके हैं अब मैं आपकी वालिफिकेशन ही बताँगा क्या क्या चीजह आपको पढ़नी होंगे किस बेस पर इसे होते हैं ना कुछ गोर्मेंट यहां अपर गोर्मेंट की ओर से जो बिहार इटी है वहां से जो फोर में निकाले जा चुके है गोवर्मेंट तो अभी फिलाल मैं आपको क्वालिफिकेशन एक बार दिखा जाता हूं ठीक है अपलाई कैसे करना हो मैं आपको बता दूँँ तेरा पांच दोजार तेइस आना यानिके तेरा मई जो है इसकी अन्तिंति रखी गए अप्लिकेशन करने ऑनलाइन आपका एवेदन होगा उसके बाद फीस्पेमेंट करने की आपको 14 मैं तक आप इसमें जोह है फीस्पेमेंट कर सकते हो अगर आपको कुछ गलती हो गई ह के फो में करेक्शन करने की डेट है 15-16 मईइ उसके बाद जो एक्जाम डेट है पिसके बात करों पीस फेमेंट की जितने भी यहां पर जनरल और चाहतर है और EWS वाले चाहतर उनके लिए यहां पर साड़े साथ सो रुपए रखा गया है फिस सग्राइट एरिया ऐसी स्ट के लिए रूपीज है और जो पिए जो है यहां पर चाहर सो तीस रुपए अगले पोइंट की बारें बात की बात करूं तो कम से कम भाई चाहतर की जो आयू सीमा वो चोबिस साल होनी चाहिए चोदा साल होनी चाहिए यानि के चोदा साल से लिए कभी तक भी आपकी पच्छी कितनी भी हो यहां पर कुछ भी मैक्सिमम एज लिम मलद mounted चाहिए सिर्फ while name के चाहिए ऑनने साइस आपके पास होना चाहिए सब्च zij अन्हों यह मंगत रख है ठिक है भी आपके पास होना चाहिए तो ईक्ली यहां पर अगले पॉयंक के की बारे में यहां पर क्या क्या चीज़े पढ़नी पढ़ेंगी दियर तो देख्यों साँ क्या होता है इसका मैड़िट वेस पर कि इसका एक एकजाम डेड़ी बता दी exam में आता है एक्सां में सिर्फ आपका वही टएंभल का अता है कि न जो आपके पढ़ाय सिर्फ वही आता है एक का मैथ आएगा मैं आएगा एक आपका जी एसा यह गा जिकर जिगे जन्रल साइंस ऐए आपका जी के हैं 50-50 नंबर के आपके आएंगे पैसरी 50-50 संदों नंबर का आज़ेंगे टोटल किदने के शिन होगे 1500 इतने नंबर के आपके यहां पर होंगे अब जो चात्र इसमें अच्छा परत्रशन करेगा यह ना उसकी अच्छी बनेगी पदों की अगर मैं बात करूं तो लगवग लगवग पद निकाले गए हो 32,000 पद से प्लस है ना 32,000 पद प्लस हैं इसमें पिछली बार जो वेकंसी निकली थी पिछली साल की जो इसमें 25,000 पद थे और अब की बार यहां पर 32,000 पद हैं तो यह यहां पर रहने वाला है एक्जाम डेट मैंने बता दिए अब तैयारी कहां से करोगे तो पहली बात तो यह आपके पास आपका टैंथ आपने सबने करक् जादा हाई लेवल का नहीं आने का जीके वगएरा बेसिक जीके जो होता है आपका उपर लें थोड़ा और उसके बाद आपकी जो दस्वी की साइंस है एक पढ़ने और तस्वी का मैथ वही आपके एक्जाम में पूछा जाएगा तो यह बिहार एडमिशन का फॉर्म है ब आपके में जाएग्जाम होता है आपने अडमिशन ले लिया है अडमिशन के बाद फिर हम तयारी करवांगे आपको जो भी ट्रेड मिलेगे तो यह व्यूद्ग करना चाह रहे हैं और आपके लिए अपर चनल बहुत ज्यादा बेने वाला है क्यूंकि नाम भी आईटिए अगर आप अपका सेलेक्शन भी होता है और अगर आपका सेलेक्शन हो जाता है लेकिन एक दिक्कत अडियर जो सबसे बड़ी चीज होती है को ते क्या होती आपकी ट्रेड़ कग अगर आपको नमबर वन पे ट्रेड़ रखता हूं मैं इलेक्टरिशन को कि को इसरे नंबर पर अती वहाथ है फीतर तीछरे नंबर पर जो आते है वात्य इलेक्ट्रो नीक मेकनिक िन्धा कि प्सीन फिर यह चलते जाता है तो वा вр Almost को ले सकते हो वायर मैन भी आपके आजाती है कि वायर मैन वाले भी छटे पर जो अन्या होती है वो चलता रहता है तो यह कुछ ट्रेड मैं आपको बता है अगर इन में से आपको ट्रेड मिल रही है अगर इन में से आपको ट्रेड मिले तो ठीक है नहीं तो बाजी बाजी ट् यहल डाल चला है कोपा वाली यह तो थोड़ा ट्रेड का रखना आपका जो एक्जाम होने का बाद आपके लिश्ट लगी हालागी मैं एक वीडियो बना भी दूंगा उससे पहले कभी आप मामला कड़ पर कर दो एक्जाम दो एडमिशन लोग कोई दिक्कत नहीं लेकिन यह जो ट्रेड का सबसे ध्यान रखना डियर रेड सबसे जरूसिरी होती है जो वैकेंसे निकलती है यह निकुछ ट्रेड पर चुनिंदा ट्रेड है जिन पर निकलती है ठीक है और ध्यान रखना प्राइवेट है मेरे पास भी आते हैं कि एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं बच्चों के करवाना चाहूं तो तो देखो ध्यान रखना बहुत सारे कोलिज हैं जो आईटेड मिशन स्टार्ट कर चुके तो आपको ध्यान रखना है अगर चकर में पढ़ोगे थोड़ा साथ हो तो इसीज इसे बिल्कुल भी आपको आईटेया नहीं करनी है आपको सिर्फ एंसे वीटि कोई टार्गेट करके चलना है वो चीज क्या होती है मैं आपको एक वीडियो क्रियेट करूंगा के लिए बता दूंगा नसीवीट और क्या आपको ट्रेड करना चाहिए एक परिटेकल बीडि नीची डिस्क्रिप्शिन लोक्स में या फिर मैं नंबर लिख रहा हूं इस स्क्रीन पर हमारे टीम से बात करके जो है आपका फोल करके आईटी जो फोम है वह यहां से फिलप करवा सकते है उसका फोम तो यह चीज आपको यहां पर पता लग चुकी होगी तो चलिए फिर इसी के साथ आज की वीडियो कहीं पर दियान करता हूं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी आप कोई भी डाउट बने तो मुझे लास्ट में कमेंट करते न और आपके एडमिशन से पहला में एक वीडियो लाओंगा आईटी एडमिशन को लेकर कौन-कौन से ट्रेड अच्छी होती है एंजी एसी बीटी क्या है कहां पर एडमिशन लेन इसी फीस ख्रेटे क्या होता है गोवर्मेंट है प्राइवेट में क्या-कास वीडाय मिलती है एक्जाम कैसे होता है सब सीजए मैं आपको बताऊंगा इससे एक आगली वीडियो आए कि मैं आ कर दूंगा उस वीडियो में ठीक है चलिए फिर आज की वीडियो की पर दियान करता हूं मिलता हूं अगली वीडियो में आज की लिए इस दिर नहीं धन्यवाद